नमस्कार, GCT के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं MUKESH BHAKAR आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का अपना टॉपिक है गाउस का नियम व उसके अवकल व समाकल स्वरूप। तो गाउस का नियम, उसका अध्ययन हमने कक्षा बारह में कर लिया था, अच्छे से पढ़ा और उसके अनुप्रयोग भी हमने किए थे। आज का जो टॉपिक है अपना, उसमें वही परिभाषा पढ़ेंगे। परिभाषा चेंजिंग नहीं होती, गाउस का नियम है वही रहने वाला है। अब ऐसे नहीं कि भाई फर्स्ट ईयर में आ गए तो गाउस का नियम किसी दूसरे का स्टोक का नियम बन जाएगा, कभी नहीं हो सकता। बस जो नया चेंजिंग है आज हम जो हल करेंगे वो है उसका अवकल व समाकल स्वरूप। तो करते हैं अपनी क्लास स्टार्ट। तो ये रहा अपना टॉपिक। अब गाउस का नियम के अकॉर्डिंग हम क्या जानते हैं, गाउस ने क्या बताया कि कोई बंद पृष्ठ है, उस बंद पृष्ठ में उत्पन्न विद्युत फ्लक्स, जो काल्पनिक बंद पृष्ठ है उसमें उत्पन्न विद्युत फ्लक्स है, वो उस फ्लक्स में स्थित परिबद्ध जो आवेश है के वन अपॉन एप्सिलॉन गुणनफल के तुल्य होता है। एम आई राइट? ये जो परिभाषा है वो मैं रट के नहीं बोल रहा हूं कि भाई ऐसे आप लोग गाउस का नियम आ गया तो रटना शुरू कर दो कि गाउस का नियम है बंद पृष्ठ लेना है, काल्पनिक पृष्ठ लेना है, विद्युत फ्लक्स हो गया और विद्युत फ्लक्स है ए, किसके बराबर होता है, आवेश के एक बटा एप्सिलॉन नोट के गुणनफल के तुल्य होता है। इस तरह से आपको याद नहीं करना है। आपको याद करने का देखो शॉर्ट एंड स्वीट में तरीका बस यही है, phi equal to Q upon epsilon, बस यही इसका याद करने का तरीका। अब याद करने का तरीका कैसे, कोई बंद पृष्ठ हो गया, सबसे पहले तो आपको शुरुआत ऐसे करनी है कि गाउस का नियम सिद्ध करने के लिए सबसे पहले हमने एक कोई काल्पनिक पृष्ठ लिया, बंद पृष्ठ लिया, जिसमें उत्पन्न विद्युत फ्लक्स तथा आवेश के मध्य गाउस ने संबंध बताया। ये चीज तो हो गई कि भाई संबंध बताया। अब संबंध क्या था ये अपने को इसके अकॉर्डिंग बताना है। यदि वो ऊपर वाला आपको याद नहीं होता कि भाई ये संबंध किसमें बताता है, नहीं बताता, कोई बात नहीं, अपने इतना इमरजेंसी भी नहीं है कि भाई अपने को वही लिखना पड़े। हमें मेन पॉइंट पे आना है और मेन जो इसकी परिभाषा है गाउस का नियम है वो है ये वाला। और इसके अकॉर्डिंग ये क्या बताता है कि कोई बंद पृष्ठ हो गया, बंद पृष्ठ ये हो गया बंद पृष्ठ, बंद पृष्ठ में उत्पन्न विद्युत फ्लक्स, इसको क्या बोलते हैं? विद्युत फ्लक्स। उस बंद पृष्ठ में परिबद्ध कुल आवेश के या आवेश के one upon epsilon, one upon epsilon गुणनफल है ना, अरे इसको मैं ये लिख सकता हूं, तो आवेश के वन अपॉन एप्सिलॉन गुणनफल के तुल्य होता है। और यहाँ पे एप्सिलॉन क्या है? विद्युतशीलता, माध्यम की विद्युतशीलता है। तो इसकी अब देखो थ्योरी लिखते हैं। ये चीज तो आप समझ गए ना कि भाई हमें लिखना क्या है, बस इसी के अकॉर्डिंग अब यहाँ पे, अब ऐसा नहीं कि भाई आप सबसे ऊपर ही इसका फॉर्मूला लिख दो, ऊपर नहीं लिखना है, ऊपर हमें थ्योरी लिखनी है और बीच में चित्र मैंने आपको बताया था कि चित्र लिखने बनाने का तरीका क्या होता है कि ऊपर थ्योरी लिख दो, साइड में चित्र बना दो भले ही, या फिर बीच में चित्र बना दो और उसके बाद नीचे और थ्योरी लिखो। तो भाई गाउस के अकॉर्डिंग लिखते हैं। गाउस ने किसी बंद काल्पनिक पृष्ठ की पृष्ठ में विद्युत फ्लक्स विद्युत फ्लक्स तथा तथा उस पृष्ठ से परिबद्ध आवेश के मध्य संबंध बताया। बस यही है। अब क्या करना है, अब आपको वो संबंध बताया, वो संबंध था क्या, ये चीज अब लिखनी है। तो संबंध क्या था भाई, यहां से आप इस तरह से कोमा लगा के इन्वर्टेड कोमा में लिख दोगे, थोड़ा सा ऐसे जूम बड़ा सा लगना चाहिए कि भाई हाँ यही है। अब मेन जो पॉइंट, मेन जो परिभाषा है बस वो यही से शुरू होती है ना। तो अब मेन परिभाषा क्या होगी भाई, इसके अकॉर्डिंग परिभाषा बनाओ इसकी। तो परिभाषा क्या बनेगी कि किसी बंद पृष्ठ में उत्पन्न विद्युत फ्लक्स उस पृष्ठ से पृष्ठ से क्या होगा, जो कुल आवेश है वही होगा परिबद्ध, तो परिबद्ध लिखूंगा से परिबद्ध आवेश के वन अपॉन एप्सिलॉन गुणनफल के तुल्य होता है। इसे ही गाउस का, गाउस, इसको नीचे लिखना पड़ेगा भाई, इसे गाउस का नियम कहते हैं। बस अब नीचे लिख देना ये वाली चीज। ये तो मैं आपको बता रहा हूं कि ये जो परिभाषा है बस इसी के अकॉर्डिंग आपको लिखनी है। अब ये अभी तक हमने लिखा है इसको परिभाषा के रूप में। अब यदि हम यहाँ पे लिख देना एप्सिलॉन क्या है, मैंने अभी बताया था आपको क्या है एप्सिलॉन, माध्यम की विद्युत शीलता। हाँ, अब है कई बार यहाँ पे epsilon equal to epsilon naught भी मिल जाता है। तो जो एप्सिलॉन नोट है, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं मैं इसको, तो ये जो एप्सिलॉन नोट है इसका एक अपने कांस्टेंट मान भी होता है one upon thirty six pi into ten की पावर माइनस नाइन। और ये क्या है, माध्यम की विद्युतशीलता है, माध्यम की विद्युतशीलता है, it's an epsilon है वो किसमें चेंजिंग हो गया, एप्सिलॉन नोट में। और जो इसका ये कांस्टेंट मान क्या कितना हो गया, one upon thirty six pi into ten की पावर माइनस नाइन। ये जो मान है इसका नियत मान है, फिक्स मान है। और इसकी यदि मैं अपने मात्रक की बात करूं तो भाई मात्रक क्या होगा इसका, मात्रक क्या होता है इसका, सी स्क्वायर प्रति न्यूटन, सी स्क्वायर प्रति न्यूटन एंड मीटर स्क्वायर, ये इसका मात्रक होता है। तो ये है आपके माध्यम की विद्युतशीलता। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसका अवकल व समाकल रूप लेके आना है, किसका, इस गाउस की प्रमेय का, क्योंकि हमने टॉपिक क्या लिया था, गाउस की प्रमेय का समाकल व अवकल स्वरूप। बिल्कुल इजी है। अब डेरिवेशन करना आपको शुरू, और डेरिवेशन शुरू करने से पूर्व हमें क्या लेना होगा, आवेश, कि भाई आवेश कौन कौन से हैं। तो उनके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि मानेंगे कि माना किसी काल्पनिक जो पृष्ठ है उस पर आवेश है वो Q1, Q2, Q3 किसी पृष्ठ S पर से परिबद्ध है, तो कुल आवेश है Q बराबर क्या होगा, वो करते हैं अब शुरू। तो माना माना अब आवेश कितना लें, वही जो कि अभी मैंने बताया Q1, Q2, Q3 आदि। कोई फिक्स मान Q3 यहीं तक ले, कोई जरूरी नहीं है। Q1, Q2, Q3 dot dot कितने भी होने अपने को क्या है, यहाँ पे हमने एक दो अपने को आवेश लेने हैं बस समझाने के लिए। आदि आवेश जो कि काल्पनिक पृष्ठ एस से परिबद्ध है। तो भाई मैं इनको क्या लिखूंगा, Q1, Q2 and ये हो गया Q3। तो ये जो काल्पनिक बंद पृष्ठ से परिबद्ध है तो मैं क्या लिखूंगा इनको, Q बराबर कितना हो जाएगा, Q1 plus Q2 plus dot dot dot. अब ऐसे लिख दो। ये क्या है, कुल आवेश, उस पृष्ठ से निर्गत कुल आवेश Q equal to कितना हो गया, Q1 plus Q2 plus dot dot dot, ये कितना भी हो, जितने भी हम आवेश ले रहे हैं। क्लियर है भाई इतना। अब क्या है, जब जब माध्यम में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई वेक्टर हो तो विद्युत फ्लक्स कितना हो जाएगा भाई, phi equal to whole of integration किसके सापेक्ष कर रहे हैं, पृष्ठ क्या लिया था हमने, एस लिया था, तो एस के सापेक्ष ये कितना हो जाएगा, E dot D A vector. Clear है भाई इतना? इतना क्लियर है तो बस आगे भी आपको बस ऐसे ही करते रहना है। नंबर देना चाहो तो आप इसको नंबर दे दो समीकरण नंबर एक, ठीक है। अब देखो आगे, गाउस के नियमानुसार हम क्या जानते हैं, गाउस के गाउस के नियमानुसार फाई इक्वल टू क्या होता है, whole of integration S E dot D A equal to क्या हो जाएगा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन, यही होता है। अरे गाउस का नियम अभी जस्ट हमने पढ़ा था, उसमें हमने क्या पढ़ा, यही तो पढ़ा था क्यू अपॉन एप्सिलॉन। तो इसको आप नंबर देना चाहो, ये जो वेक्टर है उसका भाई ध्यान रखना है ना, ये इस तरह का चिन्ह है, आप लोग समझ गए होंगे। ऐसे नहीं कि भाई बिल्कुल एकदम तीर बनाए, कोई जरूरी नहीं, क्योंकि अपने को डेरिवेशन से मतलब है। अब ऐसे भी नहीं है कि भाई आप वेक्टर लगाओ ही नहीं, सदिश भी होना जरूरी है। अब देखो उस जो पृष्ठ है उस पर हम आयतन की बात करें कि आयतन है, जैसे कोई ले लिया वी आयतन है, तो उस पर जो घनत्व होगा वो कितना होगा, rho equal to D Q upon D V, यही होगा। तो करते हैं, लिखते हैं इसको। इसको मैं क्या लिखूंगा भाई कि किसी जो पृष्ठ है, यदि बंद पृष्ठ, बंद पृष्ठ होगा ना, तो बंद पृष्ठ, बंद पृष्ठ से निर्गत क्या हो जाएगा, आयतन, सॉरी निर्गत आयतन थोड़ी होता है, बंद पृष्ठ के से परिबद्ध आवेश के से परिबद्ध आयतन में समान वितरित होता है। बंद पृष्ठ से परिबद्ध आवेश से परिबद्ध आयतन समान रूप से वितरित, वितरित होता है, तो आवेश घनत्व रो हो तो क्या हो जाएगा भाई, रो बराबर D Q upon D V. नाम देना चाहो तो नंबर दे दो इसको, समीकरण नंबर तीन। जब आयतन है किसी आवेश में, आवेश का जो आयतन है वो समान रूप से वितरित है, तो उसमें जो आवेश घनत्व होगा वो कितना होगा, rho equal to D Q upon D V. Clear है इतना? समीकरण नंबर तीन तक कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो आगे देखो, आगे है तो ये जो हमारे पास में समीकरण प्राप्त हुई है, इसके अकॉर्डिंग मैं डी क्यू बराबर क्या लिख सकता हूं, रो डी वी लिख सकता हूं। अब जो ये अपना संपूर्ण पृष्ठ है उस पर जो आवेश है वो समान रूप से वितरित है, तो क्या होगा भाई, इसमें Q equal to क्या हो जाएगा, डी क्यू। पृष्ठ है, बंद पृष्ठ है, बंद पृष्ठ है तो ये अपने आयतन के सापेक्ष V, तो ये रो डी वी, इसको मैं इस रूप में लिख सकता हूं। तो ये अपने समीकरण नंबर हो जाएगी चार। अब यहां से हमारे पास में मान जो प्राप्त हुआ वो किसका प्राप्त हुआ है, Q का मान प्राप्त हो गया। अब Q से हम क्या करेंगे, समीकरण चार का मान कौन से वाले समीकरण है भाई ऊपर, ये देखो आपके समीकरण नंबर हो जाएगी ये दो, चार का मान समीकरण दो में रखने पर, तो समीकरण नंबर दो क्या है भाई, आप देख लो, फाई इक्वल टू Phi equal to whole of integration E dot D A equal to क्या है वहां पे, यही तो है अपने क्यू अपॉन एप्सिलॉन है, तो वन अपॉन एप्सिलॉन ये हो जाएगा whole of integration rho D V. ये जो है यही तो है ना, देखो एक बात देखें, हाँ सही है भाई। अब देखो इसको आप नंबर देना चाहो तो समीकरण नंबर दे दो पांच, ये हो जाएगा यहाँ पे वी, ठीक है। अब क्या है कि गाउस की डाइवर्जेंस प्रमेय, गाउस की डाइवर्जेंस प्रमेय के अनुसार phi equal to whole of integration S E dot D A vector equal to ये हो जाएगा आपके होल ऑफ इंटीग्रेशन वी और ये हो गया del dot E vector and D V. Clear है इतना? तो यहां से ये हमारे पास में प्राप्त हुई है गाउस की डाइवर्जेंस थ्योरम के मान। इसको नाम दे दो आप समीकरण नंबर छह। अब क्या करना है कि यहाँ पे ये मान है, वहां पे वो मान है, तो हम करेंगे समीकरण अपने पांच और छह की तुलना। तो समीकरण पांच और छह की तुलना करेंगे तो हमारे पास में जो व्यंजक है वो प्राप्त हो जाएगा। तो लिखो समीकरण पांच व छह की तुलना करने पर। अब समीकरण नंबर पांच कौन सी है, वो वाली E dot D A same ही है, इसमें वहां पे क्या है one upon epsilon rho dV और यहाँ पे क्या है ये जो मान है, तुलना किस किस की करेंगे, one upon epsilon whole of integration V V rho dV equal to क्या हो जाएगा whole of integration V del dot E vector और ये हो गया डीवी। क्लियर है भाई इतना? अब यहां से हम मान किसका निकालेंगे, हमें यहां से मान निकालना है, यदि ई डॉट डी ए का मान निकालेंगे हम, ई डॉट डी ए का मान निकालेंगे तो यहां से ये मान कितना प्राप्त हो जाएगा, कितना होगा। अब देखना यहाँ पे एक चीज, हम किसके सापेक्ष कर रहे हैं, वी के सापेक्ष कर रहे हैं, और ये है होल ऑफ इंटीग्रेशन, तो यहां से ये वी हो जाएगा, तो ये वी जो होगा वो इस वी से कट जाएगा, इसका भी तो integral v होगा, तो यहां से ये कितना प्राप्त हो जाएगा वन अपॉन एप्सिलॉन और ये बच गया रो इक्वल टू ये हो जाएगा डेल डॉट ई का वेक्टर। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, E dot del dot E vector equal to rho upon epsilon. ये हो जाएगी आपके समीकरण नंबर सात। क्लियर है, यहां तक हो गया। अब जो ये समीकरण नंबर सात है वो क्या है, गाउस की जो प्रमेय है उसका अवकल रूप है। समीकरण सात गाउस की प्रमेय का अवकल रूप है, ठीक है। और जो हमने ऊपर एक समाकलन रूप में समाकलन वाला पद प्राप्त किया था वो उसका समाकलन रूप था। तो ये है अपने गाउस के नियम के अनुसार समाकल व अवकल रूप किस प्रकार से आपको निकालना है। तो पहले तो हमें गाउस का अवकल समाकलन रूप निकालने से पहले हमें पता होना चाहिए गाउस के नियम का, और फिर उसके अकॉर्डिंग है हमें प्रत्येक के मान निकालने हैं और व्यंजक प्राप्त करने हैं। ठीक है भाई, अच्छे से समझ गए होंगे। तो आज के लिए बस यही छोटा सा टॉपिक था। अब नेक्स्ट क्लास से उसमें एक नया टॉपिक लेंगे। तो धन्यवाद।